तुमने पुकारा नहीं, हम चले आए रे। हे गाइस, क्या लेकर आए रे? वही ना इनकम्प्लीट सीरीज ऑफ prepositions। आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए prepositions of place। Prepositions of place कौन कौन है? एट प्रपोजिशन ऑफ प्लेस है, इन प्रपोजिशन ऑफ प्लेस है, ऑन प्रपोजिशन ऑफ प्लेस है। यहाँ पे ये प्लेस को डिनोट करते हैं। और एट किस प्लेस को डिनोट करता है? At denotes point of place, यानी किसी की लोकेशन को डिनोट करता है। इन जो है, इन डिनोट्स इनक्लोज्ड स्पेस, यानी I am in the room, room is enclosed with walls. I live in India, India is enclosed with the boundaries of India. और यहाँ पे देखिए on, on is used for a surface, यानी ये किसी सरफेस को डिनोट करता है। The pen is on the table, table पे पेन है, यानी ऑन जो है ये सरफेस को डिनोट करता है। मैं यहाँ पे एग्जाम्पल्स लेकर आया हूं जिससे आपको ये क्लियर हो जाएगा। Example number first, at the corner, यहाँ पे एट आया, at the corner, my shop is at the corner of the street, at the corner यानी location, location of the shop. ये कॉर्नर जो है ये पॉइंट ऑफ प्लेस है, यानी लोकेशन है। At the bus stop, bus stop जो है ये कोई सरफेस नहीं है, bus stop is the location, location of place, it is the point of place. इसी तरह यहाँ पे example number third, in a building, in a building, building जो है एक बड़ी बिल्डिंग, उसके अंदर कोई चीज है। I am in the building, यानी मैं बिल्डिंग के अंदर हूँ, ये इनक्लोज्ड स्पेस है, इनक्लोज्ड स्पेस के अंदर मैं हूँ। और fourth one example, in my garden, मेरे बाग में, garden is enclosed with the fencing, यानी वहां पे फेंसिंग की गई है और उसके अंदर गार्डन में मैं बैठा हूं। यहां पे देखिए आप example number five, on the wall, यानी दीवार पर, the spider is moving on the wall, spider move करता है वॉल पे, दीवार पे, मीन्स दीवार से उसको टच है, उसकी सरफेस पे है वो। यहां पे देखिए example number six, on the floor, floor पे, फर्श, फर्श पे, means I lay down on the floor, मैं फ्लोर पर बैठा हूं।
ये जो एग्जाम्पल्स है इससे क्लियर हुआ होगा कि एट किस तरह से पॉइंट ऑफ प्लेस को डिनोट करता है, ऑन किस तरह से एक इनक्लोज्ड स्पेस को डिनोट करता है, और ऑन जो है हाउ इट डिनोट्स सरफेस। इसने यहाँ पे एग्जाम्पल में भी सरफेस को डिनोट किया। आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हुआ होगा। और आप एक नज़र इस तरफ भी दीजिए ज़रा, एट, इन और ऑन, ये एग्जाम्पल्स इनको आप अच्छे से याद करेंगे, इसको वीडियो को पॉज करेंगे और इसको लिख के रखेंगे, इसको याद करना है हमने ज़रूरी। एट, एट होम, होम के साथ एट का इस्तेमाल होगा। एट स्कूल, स्कूल के साथ एट का इस्तेमाल होगा। एट वर्क, वर्क के साथ एट का इस्तेमाल होगा। एट ए पार्टी, पार्टी के साथ भी एट का इस्तेमाल होगा। एट कॉलेज, यूनिवर्सिटी एटसेट्रा, इनके साथ एट का इस्तेमाल होगा। इन जो है, इन माय बैकयार्ड, इनका इस्तेमाल हुआ in my backyard. In the sky, sky के साथ इनका इस्तेमाल हुआ। इन द सी, सी के साथ इनका इस्तेमाल हुआ। इन द न्यूज़पेपर, और यहाँ पे आप देखेंगे न्यूज़पेपर मीडिया के साथ, इन द न्यूज़ पे, न्यूज़पेपर के साथ इनका इस्तेमाल हुआ। मूवी के साथ इनका इस्तेमाल हुआ। In a car, in a boat, car और बोट मीन्स छोटी गाड़ियाँ जो है जहाँ पे आप कदम रखते ही अपनी सीट पे आएँगे वहाँ पे इनका इस्तेमाल होगा। उन गाड़ियों के साथ कदम रखते ही आप वहाँ से नहीं च-, चलेंगे, वहाँ के फर्श पे आप नहीं मूवमेंट करेंगे अपनी सीट को ढूँढने के लिए, आप जो ही कदम रखेंगे अपनी सीट पे आएँगे। उन व्हीकल्स के साथ इनका इस्तेमाल होता है। यहाँ पे आप देखिए, और इसके अपोजिट में मैंने जो दिया है यहाँ पे प्लेन, जब आप प्लेन में चढ़ते हैं तो वहाँ पे आप फर्श पे मूवमेंट करते हैं और अपनी सीट ढूंढते हैं। अपनी सीट पर जाने के लिए आपने वहाँ पे मूवमेंट करनी है उन गाड़ियों के साथ, उन व्हीकल्स के साथ। और यहाँ पे ट्रेन भी है, बस भी है, और उन व्हीकल्स के साथ जहाँ पे हम चढ़ के अपनी सीट ढूँढने के लिए हमने फर्श पे चलना पड़ेगा और वहाँ पे इनका इस्तेमाल करेंगे आप। डिफरेंस तो आपने देखा होगा, यहाँ पे कार है, एक छोटी व्हीकल है, यहाँ पे बोट है, और जहाँ पे चढ़ते ही हम अपनी सीट पे आते हैं। फिर मैं यहाँ पे रिपीट कर रहा हूँ, और यहाँ पे जब हम इन गाड़ियों में चढ़ते हैं तो अपनी सीट ढूँढने के लिए हमने फर्श पे, हम फर्श पे चल सकते हैं। वो इंक्लोज्ड भी, इंक्लोज्ड भी होता है, लेकिन यहाँ पे इनके साथ ऑन का इस्तेमाल होगा क्योंकि हम वहाँ फर्श पे चल सकते हैं।
यहां मीडिया के साथ, न्यूज़पेपर के साथ इनका इस्तेमाल होगा, मूवी के साथ इनका इस्तेमाल होगा, रेडियो के साथ ऑन का इस्तेमाल होगा, टेलीविजन के साथ ऑन का इस्तेमाल होगा, याद रखना। और यहां पे ऑन द फ्लोर यानी सरफेस को ही सरफेस डिनोट करता है, ऑन द सोफा एक सरफेस को डिनोट करता है, ऑन द कारपेट एक सरफेस को डिनोट करता है, और ऑन द रेडियो जब आप यहां पे आएंगे तो यहां की डिफरेंस जो है उसको मैं पहले ही क्लियर कर चुका हूं, इसको आपने अच्छे से याद रखना है। आप prepositions की हाई हाई को बाय बाय करेंगे, खासकर preposition of place को। अब आज के बाद आप एग्जाम में गलत करके बिल्कुल भी नहीं आएंगे, उम्मीद करता हूं। Let's continue the topic, use of by and with. By का इस्तेमाल कहां पे होता है, विद का इस्तेमाल कहां पे होता है, ज्यादा मुश्किल नहीं है, सिर्फ बने रहिए हमारे साथ। यहां पे देखिए आप, बाय डिनोट्स डूअर यानी काम करने वाले को डिनोट करता है by. With denotes instrument, with जो है ये किसी इंस्ट्रूमेंट को डिनोट करता है। एग्जाम्पल की ओर नजर, it will make us more clear. Example number first, he was beaten dash dash me. He was beaten, यहां इस डैश में मैंने क्या लगाया, बाय का इस्तेमाल किया। He was beaten by me, be जो है ये डोर को रेफर करता है, डोर की तरफ इशारा है, डोर के साथ बाय का इस्तेमाल अभी मैंने बताया, ये तो हम पहले ही सीख चुके हैं। दूसरी एग्जाम्पल में, पहली और दूसरी एग्जाम्पल में आप फर्क देखिए। She was beaten dash dash a stick, she was beaten dash dash a stick. Stick जो यहां पर है ये एक इंस्ट्रूमेंट है, इंस्ट्रूमेंट के साथ अभी हमने पढ़ा ना, अभी सीखा ना, इंस्ट्रूमेंट के साथ विद का इस्तेमाल, तो विद का इस्तेमाल किया यहां पे स्टिक के पहले। थर्ड एग्जाम्पल, इस एग्जाम्पल में दोनों prepositions का इस्तेमाल करेंगे हम, सिर्फ बने रहिए। My finger is cut dash dash me, me जो है डोर को रेफर करता है ना, डोर को रेफर करता है, हम पहले ही सीख चुके हैं। यह डैश डैश नाइफ, नाइफ जो है किसी इंस्ट्रूमेंट को रेफर करता है, इंस्ट्रूमेंट को डिनोट करता है, इंस्ट्रूमेंट के साथ विद का इस्तेमाल, डोर के साथ बाय का इस्तेमाल। उम्मीद करता हूं आप इनको एग्जाम में भी इसी तरह करके आएंगे।